तो ऊर्जा भारत में ऊर्जा की मांग लगातार बढ़ती चली जा रही है, ठीक है। और ऊर्जा की मांग डिपेंड करती है कि हमारे उद्योग और धंधों को धंधों को संचालन करने के लिए ऊर्जा बहुत अधिक इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है। हमारा जो औद्योगिक आधार है, औद्योगिक हमारा मूलभूत ढांचा है, औद्योगिक मूलभूत ढांचा वो ऊर्जा पर ही निर्भर करता है। तो अगर हमारे पास ऊर्जा के जो स्रोत हैं वो लगातार ज्यादा होते चले जाएँगे तो हमारा इंडस्ट्रियल सेक्टर लगातार डेवलप होता चला जाएगा। आप जानते हो कि ऊर्जा दो प्रकार की होती है। एक ऊर्जा का आपका स्रोत होता है परंपरागत स्रोत होता है, परंपरागत परागत स्रोत, और दूसरा हमारे पास ऊर्जा का स्रोत होता है गैर परंपरागत स्रोत, गैर परंपरागत स्रोत। तो परंपरागत स्रोत वो स्रोत होते हैं जिनका प्रयोग हम प्राचीन काल से, जिन स्रोतों से हम ऊर्जा प्राचीन काल से प्राप्त कर रहे हैं और उसका मानव जीवन पर प्रयोग कर रहे हैं, उस ऊर्जा के स्रोत को हम लोग परंपरागत ऊर्जा के स्रोत की संज्ञा देते हैं, जिसका प्रयोग हम लोग बहुत समय से, बहुत पूर्व समय से कर रहे हैं, उस ऊर्जा के स्रोत को हम लोग परंपरागत स्रोत की संज्ञा देते हैं। वहीं पर जो हमारे पास दूसरा ऊर्जा का स्रोत है वो हमारे पास नवीकरणीय या नया ऊर्जा का स्रोत कहलाता है, जिसे हम लोग गैर परंपरागत ऊर्जा का स्रोत कहते हैं। परंपरागत स्रोत के अंतर्गत आप प्रयोग करते हो कोयला का, आप प्रयोग करते हो पेट्रोलियम पदार्थों का, ठीक है, लकड़ी का, गोबर का आदि, ये हमारे पास परंपरागत ऊर्जा के स्रोत कहलाते हैं। ये जैव ऊर्जा के स्रोत कहलाते हैं, ये जैविक ऊर्जा के स्रोत कहलाते हैं, ठीक है। और वहीं पर गैर परंपरागत स्रोत, जिसे नवीकरणीय ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत कहा जाता है, जो वास्तव में वर्तमान में है, यानी इनका स्रोत कभी समाप्त नहीं होगा और इनको हम नवीकरण कर सकते हैं, रिन्यूअल कर सकते हैं और लगातार इनकी वृद्धि हम बढ़ा सकते हैं। लेकिन जो हमारे पास ऊर्जा के परंपरागत स्रोत हैं ये कभी ना कभी समाप्त हो जाएँगे, ठीक है। तो इस समय भारत के पास जो ऊर्जा की डिपेंडेंसी है वो परंपरागत स्रोत पर ज्यादा अधिक है और हमारे पास गैर परंपरागत या नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत इस समय ज्यादा अधिक डेवलप नहीं है, ठीक है। भारत को टारगेट करना है कि हमको वन पॉइंट जो ऊर्जा के परंपरागत स्रोत हैं इस पॉइंट से मूव करके गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत की तरफ अग्रसर होना होगा, तभी हमारी इकोनॉमी प्रॉपरली डेवलप कर पाएगी।
लगातार पेट्रोल तथा डीजल के बढ़ते दाम, पेट्रोल और डीजल के बढ़ते दामों ने अर्थव्यवस्था में मुद्रा स्फीति की स्थिति को बढ़ा दिया है। और मुद्रा स्फीति की स्थिति क्यों बढ़ गई है? क्योंकि इंडस्ट्रियल सेक्टर में कॉस्ट बढ़ गई है, लागत बढ़ गई है। आज की रॉ मटेरियल का ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ गया है, आपका जो मैन्युफैक्चर कमोडिटी है, मैन्युफैक्चर कमोडिटी का जो आपके पास ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ गया। इस प्रकार से आज जो हमारा औद्योगिक क्षेत्र है वो औद्योगिक क्षेत्र में लगातार पेट्रोल और डीजल के साथ हमारे पास लागतें बढ़ती चली गई हैं। इस प्रकार से अर्थव्यवस्था में इन्फ्लेशन के लिए, प्राइस राइज के लिए कहीं ना कहीं इस समय जिम्मेदार है कौन? पेट्रोल और डीजल। इसलिए हमें इस पर विचार करना पड़ेगा। और जो OPEC country, organisation of petroleum export countries है, जो ये ओपेक कंट्रीज हैं, ये एक प्रकार का दुनिया का सबसे बड़ा कार्टेल है और ये जानबूझ करके सभी देशों के लाभ को अधिकतम करने के लिए मूल्य में वृद्धि कर देता है। इस प्रकार कार्टेल ने अपना टारगेट बखूबी निभाया है और ये ओपेक कंट्री द्वारा जो कच्चे तेल के दाम में बढ़ बढ़ोतरी होती है उसके परिणाम स्वरूप भारतीय अर्थव्यवस्था पर लगातार दबाव बढ़ता चला जा रहा है कि ऊर्जा की आपूर्ति का एक संकट भविष्य में बहुत बड़ा खड़ा होने वाला है, क्योंकि एक न एक समय पे पेट्रोलियम का रेट जिस अकॉर्डिंग बढ़ रहा है और जितने तेजी से स्रोत समाप्त हो रहे हैं, कोयला के स्रोत जितनी तेजी से समाप्त हो रहे हैं, उसके परिणाम स्वरूप हमको अल्टरनेटिव Energy सोर्स ढूंढना अनिवार्य हो जाता है। दूसरी बात, आज हमको परंपरागत स्रोत से गैर परंपरागत स्रोत की तरफ बढ़ने की इसलिए आवश्यकता होती है क्योंकि विश्व में जो हमारे पास शक्ति संतुलन है वो शक्ति संतुलन लगातार परिवर्तित हो रहा है। और शक्ति संतुलन का तात्पर्य होता है कि विश्व मंच पर हम लोग विश्व मंच पर जो हमारी व्यापार की शर्तें हैं वो लगातार हमारे पास विपरीत हैं। व्यापार की शर्तें वो हमारे पास विपरीत हैं और इन व्यापार की शर्तों के विपरीत होने का कारण है कि हमारे पास पेट्रोलियम पदार्थ पे निर्भरता लगातार बढ़ती, पेट्रोलियम पदार्थ पर निर्भरता लगातार बढ़ती चली गई है। और वर्ल्ड लेवल पर जब हम किसी पर निर्भर ज्यादा होते हैं, जो कंट्री डिपेंड ज्यादा होती है, निर्भरता ज्यादा होती है, टर्म ऑफ ट्रेड उसकी सदैव अनफेवर होती है, खराब होती है। आज भारत की डिपेंडेंसी लगातार ओपेक कंट्री में बढ़ती चली जा रही है और ये ओपेक कंट्री अपने कमोडिटी का प्राइस बहुत ऊंचा करते चले जा रहे हैं और परिणाम स्वरूप हमारा विदेशी मुद्रा भंडार तेजी से खर्च होता चला जा रहा है। तो जो हमारा विदेशी मुद्रा भंडार है ये किस पर खर्च हो रहा? मोस्टली पेट्रोल के आयात पर खर्च होता जाता है, जिससे हम लोग क्या होते असंतुलन की दिशा को प्राप्त करते चले जा रहे हैं। तो ये असंतुलन जो होता है वो हमारे लिए बहुत अधिक प्रॉब्लम खड़ा कर रहा है। ठीक है, साथ ही साथ अगर हम अंतर्राष्ट्रीय संबंध की बात करते हैं तो ये एक प्रकार का कूटनीति फेज है और कूटनीति फेज पर आज भारत ओपेक कंट्रीज या अदर कंट्री, आप जानते ही होंगे कि यहाँ पर आतंकवाद बहुत अधिक तेजी से फैल रहा है और भारत डायरेक्ट अंकुश नहीं लगा पा रहा। प्रत्यक्ष रूप से अंकुश क्यों नहीं लगा पाता? क्योंकि इसकी निर्भरता पेट्रोल पर है। भारत ओपनली बोल नहीं पा रहा है। तो आज हमारे पास समय आ गया है कि पेट्रोल पर निर्भरता को समाप्त किया जाए, परंपरागत ऊर्जा के स्रोतों पर जो हमारी निर्भरता है समाप्त किया जाए, नहीं तो टर्म ऑफ ट्रेड हमारे अनफेवर होने के कारण कितना विदेशी मुद्रा हम लोग लॉस कर देंगे और हमारा most of the part fuel consumption पे अगर हमारी नेशनल इनकम या जीडीपी का most of the part national income का पेट्रोलियम पदार्थ पर चला जाएगा तो हम कंजप्शन को कैसे मेंटेन करेंगे, और जब कंजप्शन नहीं मेंटेन होगा तो ह्यूमन कैपिटल कैसे डेवलप होगी, ये आज यक्ष पर प्रश्न बन करके आपके सामने खड़ा हो जाता है। तो इस प्रकार लगातार पेट्रोलियम पदार्थों का मूल्य बढ़ने से भारतीय अर्थव्यवस्था में एक तरफ तो इन्फ्लेशन का दबाव बन गया है और दूसरे तरफ हमारा कंजप्शन पैटर्न परिवर्तित हो गया है और लोग अपने उपभोग की वस्तुओं को पेट्रोल के आगे नहीं खरीद पा रहे हैं। तो इसके परिणाम स्वरूप अब हमारे पास पॉइंट क्या बचते हैं कि इस प्रकार जो हमारे Energy स्रोत हैं उन्होंने सबसे पहले हमारे टर्म ऑफ ट्रेड को अनफेवर कर दिया। दूसरा, हम लोगों ने क्या किया कि कंजप्शन पैटर्न पर कम खर्च करके हमने अदर एक्टिविटी पर ज्यादा खर्च किया क्योंकि हमको इन्फ्लेशन वर्तमान में दिखाई पड़ रहा है। तीसरा, हम आतंकवाद से लड़ रहे हैं और आतंकवाद से डायरेक्ट नहीं इनडायरेक्ट लड़ रहे हैं, हम किसी का मुकाबला उनके घर पर नहीं जाके कर पा रहे हैं। परिणाम स्वरूप भारत अपना सेफ्टी मोड अपनाता है, जबकि ये आतंकवाद, ये कंट्री लगातार आतंकवाद को कहीं ना कहीं से प्रमोट करते हैं और हमको उसकी विभीषिका सहनी पड़ती है। चौथा पॉइंट जो आपके आता है कि लगातार हमारे इंडस्ट्रियल सेक्टर की कॉस्ट बढ़ती चली जा रही है और पांचवा पॉइंट आ जाता है हमारी निर्भरता बढ़ती चली जा रही है और हमारी रणनीति स्ट्रेटजी इंटरनेशनल मार्केट में नहीं काम कर रही है। अतः हमको अपने जो ये परंपरागत ऊर्जा स्रोत हैं इस पर पुनर्विचार करना अनिवार्य हो जाता है। अगर इस पर हम विचार नहीं करेंगे तो भारत की स्थिति बहुत खराब होती चली जाएगी।
क्योंकि हमारा जो उद्योग है, आप देखते होंगे एक दिन का जब हड़ताल होता है और आपका ट्रांसपोर्ट रुकता है तो कितने हजार करोड़ रुपए का इकोनॉमी में लॉस हो जाता है। और भारत को आज भी डर लगता है कि अगर ओपेक कंट्री उनसे नाराज होती है तो अगर वो एक दिन की भी सप्लाई पेट्रोल की कम कर दी तो हमारी इकोनॉमी को कितनी अधिक क्षति पहुंचेगी, आप इसका अंदाजा लगा सकते हो। तो याद रखना, निर्भरता सिद्धांत यह कहता है कि अगर कोई देश निर्भर है तो उसकी राजनीति और कूटनीति कभी सफल नहीं हो सकती और सदैव उसके विरोध में रहेगी। इसलिए अगर भारत को अंतरराष्ट्रीय मंच पर एक श्रेष्ठ देश के रूप में उभरना है तो ऊर्जा पर निर्भरता हमें बनानी होगी और हमको अपने खुद के रिसोर्स ढूँढने होंगे, नहीं तो अंतरराष्ट्रीय स्तर पर हमारी स्थिति बहुत खराब होती चली जाएगी। तो इस प्रकार अब हमने देखा क्या कि अंतरराष्ट्रीय स्तर पर जो हमारे पास निर्भरता है वो लगातार समाप्त होती चली जा, लगातार समाप्त होने के लिए एक चैलेंज बनता जा रहा है, एक प्रेशर बनता जा रहा है। तो हमारे पास पहला चीज तो है, अभी हमने पॉइंट समझाया। दूसरा, इसके परिणाम स्वरूप हमारे पास सबसे ज्यादा आपका पॉल्यूशन जनरेट कर रहा है, ठीक है, प्रदूषण जनरेट हो रहा है। और प्रदूषण क्योंकि जैविक अगर आप सौर जैविक ऊर्जा स्रोतों का प्रयोग करोगे तो इससे प्रदूषण की मात्रा बढ़ेगी और यह प्रदूषण आपके लिए काफी अधिक नुकसानदायक होगा, ये आप जानते हो। तो इसलिए अब हमारे पास जो ऊर्जा के स्रोत हैं, जो गैर गैर आपके पास परंपरागत स्रोत हैं, उनसे हमको गैर परंपरागत स्रोत की तरफ क्या होना पड़ेगा, एक्सेप्टेंस करना पड़ेगा और हमको एक नीतियाँ बनानी पड़ेगी। नहीं तो आज हमारे पास बड़ी भारी विभीषिका ये हमारे पास परंपरागत स्रोत तैयार कर देंगे और इसलिए हमको अपना ऊर्जा का स्रोत बदलना पड़ेगा। ऊर्जा किसी देश के विकास का इंजन होती है, ठीक है। अगर कोई देश इकोनॉमिक कंट्री है, कोई कंट्री है वो डेवलप होना चाहती है तो हमको उसमें Energy सेक्टर को विकसित करना होगा। किसी देश में प्रति व्यक्ति होने वाली ऊर्जा की खपत वहाँ के जीवन स्तर का भी सूचक होती है। यही नहीं, आर्थिक विकास का भी ऊर्जा उपयोग के साथ मजबूत संबंध होता है। यानी जहाँ पर Energy कंजप्शन ज्यादा होता है वहाँ पर इकोनॉमिक ग्रोथ भी ज्यादा होता है। That have the positive correlation between energy consumption and economic growth. तो आज हमको आर्थिक विकास, इकोनॉमिक डेवलपमेंट और Energy कंजप्शन के बीच में बहुत हाई कोरिलेशन पाया जाता है। इसलिए भारत जैसे देश में जो तेजी से इकोनॉमी ग्रो कर रही है, उस अर्थव्यवस्था के लिए ऊर्जा जैसे महत्वपूर्ण क्षेत्र में आत्मनिर्भरता बहुत जरूरी हो गई है। अगर हमको वर्ल्ड लेवल पर, वर्ल्ड फोरम पर एक स्टैंड, बेस्ट स्टैंड लेना है तो हमको इस पर आत्मनिर्भरता को क्या करना पड़ेगा, एक्सेप्टेंस करना पड़ेगा और हमको ऐसी पॉलिसी बनानी पड़ेगी कि हमको दूसरे देशों पर निर्भर होने की अपेक्षा हमको अपने कंट्री में निर्भर होना पड़ेगा।
इन्हीं पहलुओं के मद्देनजर बीते दिनों नई दिल्ली में एक सभा को संबोधित करते हुए भारत के प्रधानमंत्री ने तेल उत्पादक देशों से ऊर्जा की लागत को कम करने का आग्रह किया ताकि वैश्विक अर्थव्यवस्था को मदद मिल सके और लगातार जो इंडस्ट्रियल सेक्टर में लगातार वस्तुओं तथा सेवाओं का मूल्य बढ़ता जा रहा है, वास्तव में इसको रोकने की बात इन्होंने उठाई। ओपेक कंट्री से इन्होंने निवेदन किया कि आप आप कोशिश करिए कि लगातार जो पेट्रोलियम पदार्थों का दाम बढ़ रहा है, इनका दाम रोका जाए। कुछ समय पूर्व आयोजित अंतर्राष्ट्रीय संगठन की पहली बैठक में भी 2030 तक गैर जीवाश्म ईंधन, जो आपके पास अभी जो हम लोग प्रयोग कर रहे हैं वो जीवाश्म ईंधन है। जीवाश्म ईंधन क्यों है? कहते हैं कि पृथ्वी में बहुत अधिक हलचल हो, आई होगी और जिससे पृथ्वी की सतह पलटी होगी और जिसमें हमारे पास जीवधारी क्या होते हैं, दबे होंगे और ये जीवधारी दबाव प्रेशर तथा टेम्परेचर के कारण, pressure and P and T के कारण पेट्रोलियम पदार्थ में कन्वर्ट होगा। ये थ्योरी आपकी चलती है। तो ये जीवाश्म ईंधन कर देते हैं क्योंकि ये जीवों से, जीव जंतुओं से, पेड़ पौधों से, वनस्पतियों से ये तेल हमारे पास आ रहा है, इसलिए इसको हम लोग जीवाश्म ईंधन कहते हैं। और इसका प्रयोग करने के परिणाम स्वरूप, जीवाश्म ईंधन का प्रयोग करने के परिणाम स्वरूप बहुत अधिक अर्थव्यवस्था में प्रदूषण फैलता है और हमको अब पैटर्न चेंज करना, जीवाश्म ईंधन की जगह गैर जीवाश्म ईंधन का प्रयोग बढ़ाना है। आधारित संसाधनों से 40 फीसदी बिजली का उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है। हम ये चाहते हैं कि जो इस समय आपका देखिए national therm, national thermal power corporation, ये जो थर्मल पावर कॉरपोरेशन होता है ये क्या होता है, कोयले से चलता है। कोयले से चलने का तात्पर्य होता है कि कोयले से हीट किया जाता है जिससे इनका प्लांट चलता है और बिजली बनती है। तो इसको अब सरकार बदल करके एनएचपीसी करना चाहती है, नेशनल हाइड्रो पावर को पावर हो, हो जाता है, पावर कॉरपोरेशन बनाना चाहती है ताकि हम बिजली से उत्पादन कर सकें और बिजली जो होता है वो गैर परंपरागत स्रोत के अंतर्गत आता है। तो हमारा टारगेट है इन फ्यूचर में कि एनटीपीसी की जगह रिप्लेस हो जाए एनएचपीसी, ताकि हम हाइड्रो पावर कॉरपोरेशन को डेवलप कर सकें, ताकि गैर आपके पास परंपरागत विद्युत स्रोत को हम लोग प्रमोट कर सकें, ताकि उपर्युक्त जो अभी हमने देखा इसके पूर्व लेक्चर के लेक्चर स्टार्ट में कि जो समस्याएँ भारत को वर्तमान में बियर करनी पड़ रही हैं वो सारी समस्याओं से निजात मिल जाएगी। इसमें दो राय नहीं है कि तीव्र गति से बढ़ती जनसंख्या के भरण पोषण और सुख सुविधाओं के लिए संसाधन को तेजी से खपत हो रही है।
ठीक है, आज हमारे पास लगातार पॉपुलेशन बढ़ रही है और इनका भरण पोषण के लिए हमारे पास आवश्यकताएँ भी बढ़ती जा रही हैं और इन सुख सुविधाओं को पूरा करने के लिए संसाधनों की खपत भी तेजी से बढ़ रही है। लेकिन इससे पर्यावरण प्रदूषण और जलवायु परिवर्तन जैसी गंभीर समस्याएँ आ रही हैं। आज आपके पास परंपरागत स्रोतों का जो हम लोग ऊर्जा स्रोत का प्रयोग कर रहे हैं उसके परिणाम स्वरूप लगातार ये गंभीर समस्याएँ आ रही हैं। तो इस प्रकार इस गंभीर समस्या से निजात पाने के लिए हमको गैर परंपरागत स्रोतों को अपनाना होगा। ऐसे में सवाल बढ़ रहा है कि बढ़ती जनसंख्या और ऊर्जा की आपूर्ति के बीच कैसे संतुलन बनाया जाए, यह प्रश्न बन जाता है। सवाल यही भी है कि पर्यावरण और भविष्य की पीढ़ी को ध्यान में रख करके भारत को आगे की रणनीति क्या होनी चाहिए, इसको अभी से बनाना चाहिए। आपने देखा होगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इलेक्ट्रिक वाहन पर ज्यादा अधिक फोकस किया है ताकि तेल की जो रणनीति है, स्ट्रेटजी ऑफ the oil, एक बहुत अच्छा टॉपिक है, आपको इन फ्यूचर में कभी समझाएँगे कि वो जो तेल की राजनीति है वास्तव में ये अर्थव्यवस्था को पूरा परिवर्तित करने की राजनीति है। ये तेल तो एक बहाना, लेकिन वास्तव में सबसे ज्यादा इकोनॉमिक फैक्टर को अपनाना होता है। साथ ही वर्तमान में भारत की किन स्रोतों पर कितनी निर्भरता है और इसे कैसे बदला जाए, जैसे हमारे पास पेट्रोलियम पर निर्भरता है, लगातार हमारे पास कोयले पर निर्भरता है, तो इन स्रोतों को अब परिवर्तन करने का समय आ गया है। ये परंपरागत स्रोतों की जगह हमें वर्तमान में गैर परंपरागत स्रोत को अपनाना होगा और इसके अंतर्गत हम लोग देख रहे हैं कि किस प्रकार से हम लोग इसको करेंगे। नवीकरणीय ऊर्जा बेहतर निदान, अगर हम करते हैं कि जो नवीकरणीय ऊर्जा है, जो हमारे पास रिन्यूएबल Energy है, ये हमारे पास गैर परंपरागत स्रोत है, ये इस समय सबसे बढ़िया रिप्लेसमेंट है और इसका प्रयोग हमको करना चाहिए। चाणक्य नीति कहती है कि किसी समस्या का उपाय नहीं, निदान ढूंढो। ठीक है, हमको सॉल्यूशन नहीं ढूंढना, हमको उसको इंप्लीमेंट कर देना है। इसलिए अपनी ऊर्जा जरूरतों को पूरा करने, पर्यावरण को संरक्षित करने के लिए, प्रदूषण फैलने के लिए कोयले पर निर्भरता को कम करने, कोयले और डीजल दोनों कह सकते हैं, के लिए नवीकरणीय ऊर्जा जैसे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा की क्षमता को दिन पर दिन प्रतिदिन हमको क्या करना पड़ेगा, डेवलप करना पड़ेगा, तभी हम लोग क्या करेंगे, परंपरागत स्रोत से निदान प्राप्त कर सकते हैं। ये गौर करने वाली बात है कि पिछले डेढ़ सौ से 200 वर्षों में मनुष्य ने ऊर्जा जरूरतों को पूरा करने के लिए, Energy जो हमारे पास नीड्स है इसको पूरा करने के लिए पृथ्वी के सतह नीचे दबे, हमने बताया ना पृथ्वी में उथल-पुथल हुई थी और जिसके परिणाम स्वरूप जो हमारे पास जीवधारी थे वो दब गए थे, वही जीवाश्म ईंधन हमारे पास पेट्रोलियम के रूप में सामने आए, भरोसा किया। लेकिन अब वक्त आ गया है कि सुरक्षित भविष्य के लिए और सौर और पवन ऊर्जा जैसे उपलब्ध संसाधनों का ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग किया जाए। तो हम चाहते हैं कि जो हमारे पास उपलब्ध संसाधन है, इनका ज़्यादा से ज़्यादा बेस्ट यूज़ करें और हमारे पास ये संसाधन बहुत अधिक है। ठीक है, इसके लिए एक मज़बूत नीतिगत ढांचे की आवश्यकता होगी, जिससे भारत अहम भूमिका निभा सकता है। इसके लिए संयुक्त राष्ट्र के सदस्यों को अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के मंच पर ले जाना चाहता है, जिससे ऊर्जा की जरूरतों को पूरा करने के लिए सभी ध्यानों, देशों का ध्यान नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत पर आए और इसके परिणाम स्वरूप हम विश्व पर एक अच्छे कंट्री के रूप में, एक पावरफुल कंट्री के रूप में स्टेब्लिश हो सकते हैं। अब हमारे पास दो प्रश्न उठते हैं। प्रश्न ये उठता कि क्या हमारे पास ऊर्जा के नवीकरणीय जो स्रोत हैं, क्या वो नवीकरणीय स्रोत के लिए इन्वायरमेंट उपलब्ध है, जो इन्वायरमेंट हमको रिक्वायर्ड है, क्या वो इन्वायरमेंट उपलब्ध है? तो आपका आंसर होगा यस। पहली चीज पवन ऊर्जा की यदि हम बात करते हैं तो हमारे पास कई स्टेट हैं जो समुद्र के किनारे स्थापित हैं। ठीक है, बहुत ज्यादा हमारे पास जो स्टेट्स हैं वो समुद्र के किनारे हैं और समुद्र के किनारे जो हवाएँ होती हैं, हवाओं का रुख ज्यादा तेज होता है। आप ये जानते होंगे जियोग्राफी के कारण कि समुद्र के किनारे जो समुद्र तटीय राज्य होते हैं, इन पर हवाओं का फ्लो जो होता है वो ज्यादा होता है, जिससे जो हमारे पास टरबाइन होते हैं, टरबाइन, इन टरबाइन को ये लोग तेजी से घुमा सकते हैं। परिणाम स्वरूप ये समुद्री राज्य हैं, जो समुद्री तटीय राज्य हैं, यहाँ पर पवन ऊर्जा पर एक अच्छा इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है और पवन ऊर्जा की बहुत अधिक संभावना है। और वर्तमान में पवन ऊर्जा का जो स्रोत आपका डेटा है वो दो परसेंट बिजली पवन ऊर्जा से बनाई जा रही है। ठीक है, दूसरा हमारे पास आती है सौर ऊर्जा। ठीक है, सौर ऊर्जा अब भारत की जो क्लाइमेटोलॉजी है, भारत यूरोपियन कंट्री की तरह नहीं है, जहाँ पर सूर्य हमको गर्मी के दिनों में लगभग चौदह घंटे चमकता है और ठंडी के दिनों में भी आठ घंटे से कम नहीं चमकता। अर्थात सूर्य काफी हमारे लिए हेल्पफुल हो सकता है और नॉर्थ इंडिया की अपेक्षा साउथ इंडिया इसका बेस्ट सोर्स हो सकता है। और नॉर्थ इंडिया में भी आप पहाड़ी राज्यों को छोड़ दीजिए, लेकिन पहाड़ी राज्यों में भी एक अच्छा हमको स्कोप सौर ऊर्जा का प्राप्त हो सकता है और इसके द्वारा हम लोग बिजली का उत्पादन तेजी से कर सकते हैं। तो हमारे यहाँ सूर्य की उपलब्धता और साथ ही साथ इसकी जो पावर होती है, जैसे यूरोपियन कंट्री में सूरज निकलता तो है लेकिन उसकी पावर उतनी अधिक नहीं होती है, जिसके परिणाम स्वरूप सौर ऊर्जा का प्रयोग वो लोग अधिक मात्रा में नहीं कर पाते हैं।
ठीक है, तो सौर ऊर्जा, आपको मैं एक ये डेटा एक थोड़ा सा आउट ऑफ वे से जाके बता देता हूँ कि यूरोप कंट्री में सूरज की सूरज का प्रकाश इतना कम, सूर्य का प्रकाश कम होने के कारण, ठीक है, सूर्य का प्रकाश बहुत कम होता है और ये येलो कलर का होता है, आपने देखा होगा सूर्य का प्रकाश पीला कलर का होता है और ये Energy का सिंबल होता है। और वहाँ पर यूरोपियन कंट्री में सूर्य के प्रकाश की आभा को सिंबॉलिक दिखाने के लिए, जैसे हमारे यहाँ व्हाइट सीएफएल का प्रयोग किया जाता है, वहाँ पर पीले बल्बों का बड़ा चलन है। ठीक है, पीले बल्बों का बहुत चलन है, जिससे हमको सूर्य की आभा प्रतीत होती रहे और साथ ही साथ ऊष्मा प्राप्त होती रहे। तो ये आपके पास यूरोपियन कंट्री का एक स्ट्रेटजी है और ये एक प्रकार से एक रिपोर्ट आई कि लोग सूर्य के प्रकाश के अभाव में वहाँ फ्रस्ट्रेट बहुत अधिक होते थे और आत्महत्या की घटनाएँ भी बहुत अधिक देखने को मिली। इसलिए वहाँ की सरकार ने सूर्य के प्रकाश को सिंबॉलिक दिखाने के लिए पीले बल्ब का प्रयोग किया। इससे Energy और साथ ही साथ लोगों में एक प्रकार से अच्छे विचार आना प्रारंभ हुए और आत्महत्या की दर घटी। ये आउट ऑफ वे था, बट आपको बताना समझाना जरूरी था, क्योंकि यूरोपियन कंट्री में सोलर Energy का उतना अधिक स्कोप नहीं है जितना कि भारत में स्कोप है। तो आपका पहले मैंने डिस्कस किया कि पवन ऊर्जा का एक अच्छा स्कोप है हमारे कंट्री में, दूसरा हमारे पास सौर ऊर्जा का एक अच्छा स्कोप है, और तीसरा हमारे पास जो होता है थर्मल Energy का। थर्मल Energy का थर्मल Energy क्या होती है, थर्मल ऊर्जा क्या होती है? तो थर्मल ऊर्जा आप जानते हो कि जो हमारे पास धरती होती है, धरती के गर्भ की तरह, यदि हम धरती की गर्भ की तरह जाएँगे तो लगातार टेम्परेचर बढ़ता चला जाता है। ठीक है, क्योंकि धरती के क्रोड में क्या होता है, आज भी लिक्विड के रूप में मैग्मा है, और ये क्या होता है, जैसे जैसे हम धरती के नीचे चले जाएँगे लगातार टेम्परेचर बढ़ता चला जाएगा। अगर हम इसमें एक लोहे की रॉड डाल दें तो लोहे की रॉड डाल देंगे तो ये हीट होने लगेगी, और इस Energy को यदि हम कन्वर्ट कर लेंगे तो ये थर्मल Energy के नाम से जानी जाती है, जो हमको पृथ्वी के क्रोड्स की तरफ जाने पर प्राप्त होती। तो इसमें भी संभावनाएँ अच्छी हैं भारत में। अगली बात हम करते हैं तो हमारे पास क्या होता है कि जो हमारे पास समुद्री ज्वार भाटा होते हैं उससे भी हमारे पास आपका आपका गैर नवीकरणीय गैर नवीकरणीय ऊर्जा का अच्छा स्रोत हो सकता है, यानी ज्वार और भाटा से प्लस क्या होते हैं कि आपके सी टाइड से। ठीक है, सी टाइड का मतलब होता है कि जो समुद्र से निकलने वाली लहरें होती हैं और इन लहरों में क्या होते हैं, हम लोग अपने सेट्स को लगा देते हैं और ये लहरें फ्लो करती हैं। जब ये फ्लो करती हैं तो इस पर हम लोग क्या करते हैं, एक अपनी मशीन लगा देते हैं और उसमें मोशन आ जाता है, और जब मोशन आ जाता है तो इलेक्ट्रिक बनने लगती है। तो इस प्रकार एक ये अपॉर्चुनिटी आपके पास हो जाती है। तो इस प्रकार भारत में जो गैर नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत हैं उसकी अपार संभावनाएँ हैं।
और भारत सरकार इस पर काफी अधिक सब्सिडी और प्रोत्साहन भी कर रही है। भारत सरकार का एक नीति है कि इसके माध्यम से लोगों को अधिक से अधिक प्रोत्साहित कर रही है ताकि इस प्रकार के स्रोतों का हम लोग प्रयोग करें। तो भारत की वर्तमान में पॉलिसी यही है कि हम लोग परंपरागत स्रोत की अपेक्षा गैर परंपरागत स्रोत पर अपनी निर्भरता को बढ़ाएँ और हमारे आधुनिक उद्योग धंधे, पर्यावरण, ठीक है, आदि सभी विद्युत प्रधान हो जाएँ या हमारे पास गैर नवी, गैर आप, आपके पास नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत पर आश्रित हो जाएँ। हम लोग अब पुराने परंपरागत ऊर्जा स्रोत वाले उपकरणों का प्रयोग कम करने की रणनीति बना रहे हैं। तो इस प्रकार हमारे पास जो स्ट्रेटजी है वो स्ट्रेटजी लगातार परिवर्तित होती चली जा रही है। नवीकरणीय ऊर्जा में भारत की स्थिति, जलवायु परिवर्तन, आपका पेरिस समझौता, जलवायु परिवर्तन का जो आपका पेरिस का समझौता हुआ और पेरिस समझौते के परिणाम स्वरूप, ठीक है, हाँ, जलवायु परिवर्तन में जो पेरिस समझौते के अनुसार राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित हमारे योगदानों को एक स्वच्छ ग्रह के प्रति हमारी ज़िम्मेदारी का ध्यान रखना होगा। ठीक है, भारत ने संकल्प लिया कि 2030 तक बिजली उत्पादन की हमारी 40 फ़ीसदी क्षमता ऊर्जा के स्वच्छ स्रोतों पर आधारित होगी, यानी लगभग 2030 तक 40 परसेंट बिजली बिजली या अन्य हमारे पास जो नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत हैं, यानी हम 40 परसेंट उस पर काम कर लेंगे। हाँ, 60 परसेंट अभी भी हम परंपरागत स्रोत पर निर्भर रहेंगे। इतनी जल्दी हमारे पास क्या होगा, ट्रांसफॉर्मेशन नहीं हो सकता, परिवर्तन नहीं हो सकता। इसलिए सरकार प्रयासरत है कि जल्दी से जल्दी इस प्रकार की कोई स्ट्रेटजी को अपनाए ताकि हम लोग स्रोत को परिवर्तित कर सकें। साथ ही ये ये भी निर्धारित किया गया है कि 2022 तक 175 गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता स्थापित की जाएगी। इससे सौर ऊर्जा 100 गीगावाट, पवन ऊर्जा 60 गीगावाट, बायो पावर 100 गीगावाट, छोटी पनबिजली आपने देखा होगा कि जहाँ पर छोटे-छोटे झरने होते हैं, ठीक है, ये एक अभी हाल ही के दिनों में ये बड़ा पॉपुलर एक कॉन्सेप्ट आया और ये पॉपुलर कॉन्सेप्ट हम आपको डिस्कस कर दें कि जो हमारे पास सेवन सिस्टर्स हैं, सेवन सिस्टर्स ने इसको बहुत अधिक इंप्लीमेंट किया है। सेवन सिस्टर्स को आप जानते होंगे, आपका पास नॉर्थ ईस्ट इंडिया, जो नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया है, आपका अरुणाचल प्रदेश, आसाम है, आपके पास मिजोरम है, त्रिपुरा है। तो यहाँ पर क्या होता है कि इस स्टेट की तरफ और इधर के कंट्री जो लोग हैं, इन्होंने क्या किया, छोटे बिजली परियोजनाओं पर ज्यादा अधिक काम किया, बिजली परियोजनाओं पर ज्यादा अधिक काम किया। जो पहाड़ी राज्य होते हैं, यहाँ पर छोटे बिजली परियोजनाओं को लगाने का कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा है और, और सरकार की यह रणनीति है कि पहाड़ी राज्यों में झरने बहुत अधिक होते हैं और इन झरनों पर छोटी बिजली परियोजना आप लगा दीजिए और जो भी आप छोटा मोटा बिजली का उत्पादन करेंगे, उत्पादित बिजली को आप एक काम करिए, वहीं पर लोकल लेवल पर आप क्या करिए, रीडिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए, जिससे उनकी ऊर्जा की जो डिमांड है वो पूरी हो जाएगी। इस पॉलिसी को सबसे ज्यादा नॉर्थ ईस्ट इंडिया ने अपनाया, ठीक है, और वहाँ पर इसके माध्यम से इलेक्ट्रिफिकेशन किया गया और भारत में यह काफी अधिक सफल रहा। लेकिन यह अधिकतर पहाड़ी राज्यों पर ही सफल हो सकता है, इसलिए सरकार ने छोटे बिजली परियोजनाओं को लगाया ताकि ऊर्जा पर निर्भरता को हम लोग कम करें और एक स्टेट जो अदर स्टेट से बिजली खरीदती है और अधिकतर हम लोग बिजली जो अभी तक प्रयोग कर रहे थे वो बिजली जो बनती थी वो एनटीपीसी से बनती थी, National Thermal Power Corporation of India से बनती थी। तो वास्तव में क्यों ना हम छोटे बिजली प्रोजेक्ट्स को लगा लें और छोटे लेवल पर डिमांड को पूरा करें, लोकल लेवल पर डिमांड को पूरा करें, तो शायद ऊर्जा पर आत्मनिर्भरता भी बढ़ेगी और साथ ही साथ हमारे पास जो आयात जैसे एनटीपीसी है, ये कोयला या पेट्रोल या आप डीजल से भी आपका बिजली बनाती है तो ये थर्मल होता है, तो थर्मल होने से इससे क्या होता है कि हमारे पास काफी निर्भरता बढ़ जाएगी और काफी आत्मनिर्भरता बढ़ेगी और दूसरों से निर्भरता समाप्त हो जाएगी। तो इस प्रकार की पॉलिसी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बनाना चाहती है ताकि हम लोग एक नए कॉन्सेप्ट को प्रयोग कर सकें। इस महत्वाकांक्षी लक्ष्य को हासिल करने के लिए जो ये हमारे पास टारगेट है, इस लक्ष्य को हासिल करने के साथ भारत विश्व के सबसे बड़े स्वच्छ ऊर्जा उत्पादकों की जमात में शामिल हो जाएगा। अगर हमारे पास ये जो रणनीति हमने अभी तक डिस्कस किया, ये रणनीति को, स्ट्रेटजी को हमने 2030 तक लगा दिया, इंप्लीमेंट कर दिया, तो हमारे पास ऊर्जा की जरूरतें पूरी हो जाएँगी, साथ ही साथ अन्य देशों पर निर्भरता समाप्त हो जाएगी और हमारा एक पर्यावरण भी स्वच्छ पर्यावरण के रूप में हम विकसित देशों से भी आगे निकल सकते हैं। ठीक है, फिलहाल 2018 में देश की कुल स्थापित क्षमता में तापीय ऊर्जा, वही तापीय ऊर्जा जो डीजल या कोयले के माध्यम से हम लोग बना रहे हैं, डीजल एवं कोयले के माध्यम से बना रहे हैं, वो तापीय ऊर्जा तिरसठ दशमलव आठ चार फीसदी है। देखिए दिस इज द ह्यूज, ये देखिए आज भी भारत में जो तापीय ऊर्जा है तिरसठ दशमलव आठ चार फीसदी है, जो बहुत अधिक है। हमारे पास एटॉमिक Energy, एटॉमिक Energy में आपने देखा होगा कि भारत सरकार काफी ज्यादा काम कर रही है और तमिलनाडु में इस तरह के प्लांट्स काफी लगाए गए हैं, जिसकी इस समय Energy में शेयर है 1.9 फीसदी। हमारे पास हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जो है उनके उसका शेयर देखिए कंटिन्यू बढ़ रहा है और 13% हो चुका, और इस पर अपार संभावनाएँ हैं और ये अपार संभावनाएँ तब सफल हो जाएँगी जब अटल बिहारी, श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने एक कॉन्सेप्ट कहा था कि अगर पूरे देश की नदियों को आपस में कनेक्ट कर दिया जाए तो हमारे पास पन बिजली की उत्पादन क्षमता बढ़ जाएगी, साथ ही साथ सिंचाई के लिए भी हम लोग काफी अधिक नदियों का प्रयोग कर सकते हैं और उसके साथ साथ भूमिगत जल स्तर को भी इंप्रूव कर सकते हैं अगर हम अपने पूरे देश की नदियों को कनेक्ट कर दें तो।
और नवीकरणीय ऊर्जा की हिस्सेदारी इक्कीस दशमलव वन टू फीसदी है इन the present system में, और इसको ही हम बढ़ा करके 40% करने का टारगेट बना के रखे हैं 2030 तक। तो इस प्रकार आपने देखा कि भारत पनबिजली के सेक्टर में काफी तेजी से बढ़ रहा है, लेकिन इसके साथ ही साथ आप देख रहे होंगे कि तापीय ऊर्जा के क्षेत्र में हमारी निर्भरता बहुत अधिक है, इस पर पुनर्विचार करना अनिवार्य हो जाता है। वहीं भारत कुल स्थापित नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता में सौर ऊर्जा के लिहाज से विश्व में पाँचवें स्थान पर है। आज देखिए जो आपके पास सोलर पैनल हो गए इस समय, तो हम भी देख रहे हैं कि जगह जगह पर सोलर पैनल लगाए गए और सरकार ने इसके लिए अच्छी पहल की, ठीक है। और इस सोलर पैनल के माध्यम से सरकार ने आप लोगों से कहा कि आप अपना सोलर पे, सोलर पैनल लगवाइए, सब्सिडी हमसे लीजिए और हम ही को बिजली बेच दीजिए। आपने देखा होगा ये स्ट्रेटजी पे काम कर रहे हैं। और इस स्ट्रेटजी का अगर मैं और एक पहलू बताऊँ तो सोलर ऊर्जा का जो कॉन्सेप्ट था वो सबसे ज्यादा पहाड़ी राज्यों में सफल हो रहा है। सबसे ज्यादा आपके पास जो सफल हो रहा, सक्सेस हो रहा, वो पहाड़ी राज्यों पर सफल हो रहा। पहाड़ी राज्यों पर सफल होने का कारण क्या होता है? क्योंकि सोलर पैनल लगाने के लिए, सोलर पैनल लगाने के लिए हमको एरिया चाहिए, ठीक है। और एरिया के लिए जो हमारे पास एक समतल एरिया होता है, समतल एरिया, उस पे आप इस एरिया में आप लगा सकते हो सोलर पैनल। लेकिन पहाड़ में उस समतल एरिया में यदि ट्रायंगल बना दिया जाए, इसी समतल एरिया में यदि मैं ट्रायंगल बना देता हूँ तो देखिए एरिया का मान बढ़ जाएगा। क्यों? एक मेरा ये स्पेस मिल जाएगा और एक मेरा ये स्पेस मिल जाएगा। क्लियर है? तो दो स्पेस मिल जाते हैं और जिससे सोलर ऊर्जा की हमारे पास क्षमताएँ बढ़ जाती हैं। ठीक है, आपका प्रश्न ये भी हो सकता है कि हो सकता है दूसरे साइड में सोलर का प्रकाश ना पड़े, वो आपका प्रश्न लॉजिक है, लेकिन कहीं ना कहीं हमारा स्पेस पहाड़ी राज्यों में सोलर पैनल लगाने का स्पेस पहले से अधिक इंप्रूव हो जाता। इसलिए जो पहाड़ी राज्य हैं यहाँ पर आपके पास सोलर ऊर्जा या सौर ऊर्जा की अपार संभावनाएँ हैं और सरकार ने इस इस दिशा में कदम भी ठोस उठाए हैं और इन्होंने अपने कदम के द्वारा लोगों को सोलर सब्सिडी प्रोवाइड की गई और लोगों को सोलर ऊर्जा की तरफ आकर्षित किया गया। सरकार पैनल लगा देती है और पैनल से जो बिजली बनती है सरकार इनसे डायरेक्ट खरीदती है। आपने देखा होगा घरों में दो मीटर लग गए हैं, एक आपका बिजली कंजप्शन का मीटर है, दूसरा सोलर पैनल का कनेक्शन डायरेक्ट पोल पर कर दिया गया है और इस पोल पर जब कनेक्शन कर दिया जाता, इस मीटर में जितना आउटपुट होता, इस मीटर में जितना इनपुट होता, उसके आधार पर आपका भुगतान किया जाता। तो ये सरकार की एक अच्छी पहल दिखाई पड़ती है कि सोलर पर निर्भरता को उन्होंने बढ़ाया है और सोलर का जो ऊर्जा है उसका प्रयोग वर्तमान में लोकल क्षेत्रों में बिजली के उत्पादन में पूर्ति के लिए भी करने लगे हैं, जो शायद एक महती आपके पास कहते हैं नीति के सफलता को कहेंगे।
और सरकार द्वारा उठाए गए गोवर्धन योजना परियोजना, गोवर्धन योजना परियोजना के अंतर्गत, गोवर्धन योजना के अंतर्गत महात्मा गांधी ने कहा था कि गाँव में बहुत प्रयोग किए जा सकते हैं। जो आपका गाँव है वो प्रयोग उसमें काफी अधिक सफल हो सकते हैं, किए जा सकते हैं। इसी की बानगी सरकार द्वारा शुरू की गई है गोवर्धन योजना। गोवर्धन योजना के अंतर्गत क्या होता है, आपके पास जो उपले थे, उपले आपके पास परंपरागत स्रोत थे ऊर्जा के, लेकिन गोबर से गोबर गैस बनाना, ठीक है, गोबर गैस बनाना और इसका प्रयोग आपके खाने के चूल्हे पे करना, अन्य पावर प्लांट्स को चलाना, ये वास्तव में ऊर्जा का नवीन स्रोत हो जाएगा। उपले के द्वारा आपका पर्यावरण प्रदूषण हो सकता था, लेकिन जो हमने गोबर गैस का प्लांट लगा करके नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत में परिवर्तित कर दिए, ये वास्तव में नया प्रयोग होगा जो अर्थव्यवस्था के लिए बहुत अच्छा था। सभी जानते हैं कि भारत में सबसे ज्यादा पशुधन और की आबादी है। ऐसे में ये योजना पशुओं से प्राप्त गोबर और ठोस अपशिष्ट को उपयोगी कंपोस्ट, आपने सुबह पढ़ा था, जैविक आपके पास कृषि, बायोगैस और बायो सीएनजी में बदलने पर केंद्रित है। इस योजना का लाभ किसानों की आय बढ़ाने, साथ-साथ गांवों को स्वच्छ रखने और ऊर्जा उत्पादन पर भी मिलेगा। अब हमारे पास बात आती है बायोमास संसाधन के उपयोग से बिजली का उत्पादन। नवीनीकरण एवं नवीनीकरण ऊर्जा मंत्रालय देश में बायोमास से बिजली उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए कई कार्यक्रम चला रहा है। इसका उद्देश्य देश में उपलब्ध बायोमास संसाधन जैसे गन्ने की खोई, आप देखे होंगे गन्ना पिराई के बाद जो इसके पास अब हमारे पास वेस्टेज बचता है, इस वेस्टेज से हम लोग बिजली बनाने का काम कर रहे हैं और आपका उत्तराखंड में पीरुल से बिजली बनाने का कार्य चल रहा है। चावल की भूसी, पुआल, कपास के डंठल आदि का उपयोग बिजली उत्पादन में वर्तमान में किया जा रहा है, तो इसको हम बायोमास कहते हैं। ठीक है, इसके अलावा मेथनॉल को बढ़ावा देना, मिथनॉल का मिथनॉल का प्रयोग हम लोग कर रहे हैं। नीति आयोग भी कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस को मिथनॉल में बदलने की योजना पर विचार कर रही है। ऐसा होने पर घरेलू रसोई गैस की खपत कम होने की उम्मीद की जा सकती है, क्योंकि आज हम भी क्या कहते हैं, लिक्विड पेट्रोलियम गैस पर कब तक निर्भर रहेंगे, कहीं ना कहीं पेट्रोल सोर्स हमारे समाप्त होंगे। तो इस प्रकार से अगर हम मेथनॉल को बढ़ावा देंगे तो उससे कहीं ना कहीं हमारे पास काफी अधिक <coughs> हेल्पफुल रहेगा और हमारी इकोनॉमी के लिए भी हेल्पफुल हो सकता है। इसी क्रम में पूर्वी असम के डिब्रूगढ़ जिले के नामरूप में असम पेट्रोल पेट्रोकेमिकल लिमिटेड द्वारा पायलट योजना के हिस्से के रूप में मेथनॉल गैस पर आधारित खाना पकाने के स्टोव का निर्माण किया गया है। तो देखिए, असम जो आपका पूर्वी असम है, यहाँ पर इस प्रकार से ऊर्जा के गैर नवीनीकरण स्रोत को हम लोग काफी अधिक डेवलप कर रहे हैं और पायलट योजना के रूप में हम लोग इसको चला भी रहे हैं। ये परियोजना खाना पकाने वाले ईंधन से शुरू हुई, जो महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए एक नई पहल है, क्योंकि हमारे पास वर्तमान में घरों में जो ऊर्जा की डिमांड है वो लगातार बढ़ती जा रही है। और आपने देखा होगा ये चाहे बिजली के रूप में हो, चाहे आपके पास आपका एलपीजी गैस के रूप में हो, इस प्रकार अगर हम लोग कोई पहल करते हैं तो बढ़ती जनसंख्या को जो उनकी ऊर्जा की मांग लगातार बढ़ती चली जा रही है उसको हम लोग इसके माध्यम से पूरा कर सकते हैं और हमारे पास अन्य देशों पर इसके लिए निर्भर नहीं रहना पड़ सकता। नीति आयोग के अनुसार मेथनॉल एक स्वच्छ वैकल्पिक ईंधन है, ठीक है, इससे इसके प्रयोग के द्वारा कभी भी पर्यावरण प्रदूषण नहीं बढ़ता, जिसके द्वारा 2030 तक कच्चे तेल के आयात में 10 फीसदी तक की कमी आ सकती है। अगर हमने मेथनॉल का प्रयोग बढ़ा दिया और इसके प्रयोग को हम लोग इंप्लीमेंट कर दिए, लगा दिए, तो हमारे पास जो तेल पर निर्भरता है वो लगातार कम होती चली जाएगी। राष्ट्रीय पावर सौर हाइब्रिड नीति, वहीं मई 2018 में राष्ट्रीय पवन सौर हाइब्रिड हाइब्रिड नीति की जारी की गई और इस नीति का मुख्य उद्देश्य बड़े ग्रिड से जुड़े पवन सौर फोटोवोल्टिक हाइब्रिड प्रणाली को बढ़ावा देने के लिए एक ढांचा प्रदान करना था। ठीक है, इसके द्वारा पवन और सौर संसाधनों से भूमि का कुशल और अधिकतम प्रयोग कर अधिक ऊर्जा उत्पादित करने में मदद मिलेगी। ठीक है, इस क्रम में देश में सौर पार्क स्थापित किए जा रहे होंगे और आपने देखा होगा कि सौर पार्क की संख्या लगातार, यानी सोलर पैनल और या पवन ऊर्जा के लगा करके इस प्रकार के एरिया में बहुत अधिक लगाए जा रहे हैं और ताकि सरकार इससे बड़ी मात्रा में ऊर्जा, आपने देखा होगा हाईवे के किनारे भी सौर पार्क काफी अधिक बनाए जा रहे हैं क्योंकि गवर्नमेंट ने हाईवे के नाम पर काफी अधिक जमीन ले ली, जो उनके पास एक्स्ट्रा जमीन बची आपने देखा होगा उस पर सौर पार्क बना रहे हैं। और आपने देखा होगा रेलवे की जो जमीन होती है, रेलवे के किनारे, रेलवे ट्रैक के किनारे काफी अधिक एक्स्ट्रा जमीन बची रहती है। इस एक्स्ट्रा जमीन पर जटरोफा की खेती बहुत अधिक की जाती है और जटरोफा को भी आप पेट्रोलियम के साथ मिक्स करके आपके पास बायोफ्यूल के रूप में प्रयोग कर सकते हैं, जिससे आपके पास लगातार पेट्रोलियम आयात की निर्भरता कम होगी। तो सरकार ने देखिए कितना टेक्निकल काम किया। पहला, जितने हाईवेज थे उनके किनारे जो सरकार की जमीन पड़ी रहती थी उस पे सौर ऊर्जा, सौर पार्क इन्होंने लगाना चालू कर दिया। और वहीं रेलवे के किनारे जितनी जमीन खाली पड़ी थी उस पर जटरोफा की खेती सरकार गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने करना चालू कर दिया, ताकि हमारी निर्भरता पेट्रोलियम पर लगातार कम होती जाए और हम अल्टरनेटिव सोर्स जो है पेट्रोल का वो ढूंढते चले जा रहे हैं।
गौरतलब है कि पिछले दिनों दुनिया का सबसे बड़ा सोलर पार्क, जिसका नाम है शक्ति स्थल, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका बन जाता है, जो सबसे बड़ा सोलर पार्क है शक्ति स्थल कर्नाटक के पावागढ़ में बनाया गया है। साथ ही साथ देश के 21 राज्यों में कुल छब्बीस हजार छह सौ चौरानवे मेगावाट क्षमता के सैंतालीस सौर पार्क इस समय स्थापित किए जा चुके हैं और इनकी मंजूरी मिल चुकी है और स्थापित किए जा रहे हैं। तो ये आपके पास काफी अधिक गवर्नमेंट का एक एक्टिव आप रूप यहां पर देख सकते हो। अब हमारे पास एक होता पर्यावरण, सरकार ने एक तरफ तो क्या किया, Energy सोर्स को, Energy स्रोत को बढ़ाया और दूसरी तरफ पर्यावरण को जो डिग्रेड कर रहे थे उनको घटाने का भी काम सरकार ने किया। और इस पे था बी एस फोर मानक इंजन। जो बी एस फोर मानक इंजन थे ये वास्तव में हमारे जो पेट्रोल होता उसमें आपने देखा होगा फास्फोरस आपका पास ज्यादा होता है, पोटेशियम ज्यादा होता है, सल्फर ज्यादा होता है, तो इनको मात्रा ज्यादा रिलीज करते हैं जिससे पर्यावरण प्रदूषण ज्यादा होता है। तो इन मोटर वाहनों की बिक्री को रोक दिया और मानक सिक्स लगने की बात कही, जो वास्तव में पेट्रोल से ये अन्य जो हमारे पास वायु प्रदूषण के जो कारक हैं, जो तत्व हैं, इनको रिलीज कम मात्रा में करता है। इसलिए हम लोगों ने नए वाहनों को बिक्री की बात और पंजीकरण पर चार को रोक लगा दिया और छह को परमिशन दे दिया। ठीक है, यदि पर्यावरण की बात करें तो जलवायु परिवर्तन भूगर्भीय, जैविक और पारिस्थितिकी प्रणालियों को प्रभावित कर रहा है, जिससे प्रदूषण लगातार बढ़ता जा रहा है। ऐसे में सुप्रीम कोर्ट ने 1 अप्रैल 2020 से मानक फोर को इंजन वाले मोटर वाहन की बिक्री की क्या हुआ, रद्द कर दिया और पंजीकरण पर रोक लगाने की बात कही और इसके स्थान पर 2020 से मानक सिक्स लागू कर दिया गया और जिसके परिणाम स्वरूप अब हमने एक इन्वायरमेंट पॉलिसी के अनुरूप हमने मोटर वाहन एक्ट में इसे लागू कर दिया। इसी क्रम में दिल्ली सरकार प्रदूषण रोकने के लिए इलेक्ट्रिक बसों की ओर बढ़ने की योजना बनाई। यहां तक कि नहीं, हमने इलेक्ट्रिक बसों को भी काम करना, मतलब बसों को रोड पर उतारा, ठीक है। और इसकी जो नंबर प्लेट होती है इलेक्ट्रिक बसों की, वो ग्रीन कलर की होगी। अगर किसी की नंबर प्लेट ग्रीन कलर की है किसी वाहन की, तो समझ जाइएगा वो इलेक्ट्रिक है। तो आप ये ग्रीन नंबर प्लेट वाली, ये एग्जाम में पूछा भी जाता है, ग्रीन नंबर वाली जो आपकी नंबर प्लेट्स है, इन बसों को उन्होंने उतार दिया रोडों पर, बढ़ने की योजना बना रही थी। लेकिन एक स्वच्छ ईंधन का पता लगाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद दिल्ली सरकार ने सड़कों पर हाइड्रोजन आधारित यानी हाइड्रोजन सीएनजी यानी एचसीएनजी बसों को चलाने की योजना बनाई है। ठीक है, इसमें स्वच्छ ईंधन का पता लगाने के लिए ऐसा उन्होंने किया।
एच सी एन जी आपने बताया हाइड्रोजन आंतरिक दहन ईंधन के ईंधन के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। इसे ईंधन का स्वच्छ और शक्तिशाली स्रोत माना जाता है। ये आपका पास सबसे ज्यादा पावरफुल स्रोत है और सबसे ज्यादा पर्यावरण को क्या होता है कि प्रदूषित नहीं करता। इसे भविष्य का हाइड्रोजन, या अगर हम ये कहते हैं कि भविष्य में हमारी अर्थव्यवस्था हाइड्रोजन अर्थव्यवस्था में कन्वर्ट हो जाएगी तो बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि हाइड्रोजन आप ये जानते हो कि हाइड्रोजन H2O होता है। आपके पानी में भी हाइड्रोजन के दो कण पाए जाते हैं। अगर किसी तरह से से हम ये हाइड्रोजन को निकाल लेंगे तो आप जानते हो जल की उपलब्धता बहुत ज्यादा है। तो इस प्रकार भविष्य में हमारी अर्थव्यवस्था हाइड्रोजन पर आधारित होने जा रही है और इस प्रकार जो हाइड्रोजन अर्थव्यवस्था का कॉन्सेप्ट यहीं से आ जाता है। यहां सबसे महत्वपूर्ण बात है कि एच सी एन जी आधारित बसें चलाने के लिए इंजन के ढांचे में न्यूनतम संशोधन करने की आवश्यकता, यानी ज्यादा परिवर्तन की आवश्यकता नहीं है। नाम मात्र का संशोधन कर देंगे तो ये हमारे पास जो बसें हैं ये प्रॉपरली इलेक्ट्रिक बसों में थोड़ी सी Problem ये पाई गई कि इसमें जो बैटरी का प्रयोग किया जाता है वो बैटरी का प्रयोग पहले तो बैटरी में उतनी अधिक पावर नहीं होती है, ठीक है, शक्तिशाली नहीं होती बैटरी। और दूसरी चीज Problem ये होती है कि उसके लिए भी हमको प्रॉपर ऊर्जा, आप जो हमारे पास इलेक्ट्रिक बसें होती हैं उसके लिए भी आपके पास काफी चीजें अन्य चाहिए और वो इन्वायरमेंट में कहीं ना कहीं प्रदूषण का कारक बनेगा। अगर आपकी बात मैं करता हूं ई वेस्टेज, आप इलेक्ट्रिक वेस्टेज की बात करें तो कहीं ना कहीं वो जो ई बसें आपकी थी, इलेक्ट्रिक बसें, वो इस ई वेस्टेज में कहीं ना कहीं योगदान दे सकती थी। इसलिए सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में एक सुनवाई हुई और उसमें एच सी एन जी बसों पर काम किया गया। कृषि अपशिष्ट एग्रीकल्चर सेक्टर, सेक्टर से काफी वेस्टेज निकलता है, उससे भी जैव सीएनजी आप बना सकते हैं और उसको लागू कर सकते हैं। तो ये एक नया कॉन्सेप्ट अपनाया गया कि जो एग्रीकल्चर सेक्टर में आपने देखा होगा, धान कटने के बाद धान को जब हम निकाल लेते हैं तो पुआल बचता है, गेहूं के बाद आपके पास गेहूं जब निकाल लेते हैं तो भूसा बचता है, तो ये अपशिष्ट है, तो इनका भी जैव, जैव फ्यूल आप क्यों नहीं बना लेते, जैव ईंधन क्यों नहीं बना लेते, और इनके प्रयोग के माध्यम से भी आप ऊर्जा की सप्लाई को कर सकते हैं। इसके अलावा स्वच्छ ऊर्जा को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने अगले पांच वर्षों में पांच हजार संयंत्र बना करके जो एग्रीकल्चर से निकलने वाला अपशिष्ट है इससे जैव सीएनजी का उत्पादन करने के लिए एक योजना बनाना चालू कर दिया है। यह संयंत्र न केवल कृषि अपशिष्ट को जलाने की समस्या, आपने देखा होगा कि पंजाब और हरियाणा के जब किसान अपने कृषि अपशिष्ट को जलाते हैं तो उससे इन्वायरमेंट में धुंध छा जाती है और इसका प्रभाव दिल्ली में भी पड़ता है और बड़े नाराजगी लोग बताते, बताते हैं, क्योंकि इसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, ह्यूमन हेल्थ बहुत तेजी से प्रभावित होता है। इस प्रकार जो अपशिष्ट को हमारे पास जलाने का कल्चर है, वो जलाने का कल्चर समाप्त हो जाएगा और परिणाम स्वरूप इससे किसानों को एक प्रकार का मोनेटरी बेनिफिट भी मिल जाएगा। तो अगर इस प्रकार के संयंत्र से जैव सीएनजी हम लोगों ने तेजी से बना लिया तो उससे अर्थव्यवस्था काफी तेजी से डेवलप होती चली जाएगी, जो हमारी इकोनॉमी के लिए काफी अधिक हेल्पफुल रहेगी। अन्य उपाय की अगर हम बात करते हैं तो अन्य उपाय के अंतर्गत सरकार खाना पकाने, प्रकाश की व्यवस्था, रूम हीटर आदि हेतु बिजली की मांग को पूरा करने के लिए ऑफ ग्रिड एवं विकेंद्रित नवीकरणीय कार्यक्रम को लागू कर रही है। साथ ही देश में सोलर लालटेन आपने देखा होगा, सोलर स्ट्रीट लाइट्स आपने देखा होगा, सोलर स्ट्रीट लाइट्स इस समय सरकार बहुत अधिक प्रेफरेंस दे रही है और ये ऑटोमेटिक्स होती हैं। ऑटोमेटिक होने का मतलब होता है कि इसमें वेस्टेज नहीं होता। पहले की जो इलेक्ट्रिक लाइट्स होती थी वो दिन भर जलती रहती थी, जिससे काफी अधिक Energy क्या होती थी, लॉस होती थी। लेकिन सोलर स्ट्रीट लाइट्स का प्रयोग किया गया, सोलर होम लाइट्स का प्रयोग किया गया, सोलर पंप का प्रयोग किया जा रहा है इस समय। इस आदि की व्यवस्था किए जाने पर भी सरकार काफी जोर दे रही है। इन सबके साथ साथ भारत ने अंतरराष्ट्रीय मंचों पर भी नवीनीकरण ऊर्जा को बढ़ावा देने की बात कही है। इसके आगे अंतरराष्ट्रीय ऊर्जा ऊर्जा एजेंसी ने हाल में चेतावनी दी कि जलवायु लक्ष्यों को पूरा करने के लिए नवीकरणीय ऊर्जा का बहुत धीमा विकास हो रहा है। अगर हम अपने क्लाइमेट को परिवर्तित करना चाहते हैं और क्लाइमेट जितना तेजी से डिग्रेड हो रहा, अगर उसको रिकवर करना चाहते हैं तो हमको नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत को तेजी से अपनाना होगा, जो इस समय बहुत धीमा चल रहा है। ठीक है, दरअसल हाल के समय में नवीकरणीय ऊर्जा क्षेत्र पर ध्यान देने के बावजूद दीर्घकालिक जलवायु और स्थायी लक्ष्यों को पूरा करने के लिए इस दिशा में अभी तक कई कवायद की गई कवायद काफी नहीं मानी जा रही है, इसलिए हम लोग ऐसा कर रहे हैं। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी का कहना है कि परिवहन और विद्युत क्षेत्र में नवीकरणीय ऊर्जा का कम उपयोग एक स्वच्छ ऊर्जा वाले भविष्य को अंधार अंधकारमय कर सकता है। इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए भविष्य की रणनीति को तय करना इस समय हमें बहुत जरूरी हो गया और हमको इस पर कुछ ना कुछ विचार करना होगा। भारत के संदर्भ में हाल में आयोजित ऊर्जा संबंधित अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम नवीन ऊर्जा मंत्रालय के अनुसार 2018 में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की पहली सभा हिंद महासागर में रिम एसोसिएशन की दूसरी ऊर्जा मंत्री स्तर बैठक और दूसरी नवीकरणीय ऊर्जा इन्वेस्टमेंट मीटिंग और एक्सपो की मेजबानी की है। अर्थात आप देख सकते हो कि लगातार मीटिंग के ऊपर मीटिंग सरकार ने की है। कहीं ना कहीं नवीनीकरण ऊर्जा के संदर्भ में सरकार बहुत अधिक सीरियस है और उन्होंने वर्तमान में काफी अधिक बैठकें इससे संपन्न की है। पहली बैठक आपने देखा कि आपकी पहली बैठक हिंद महासागर रिम एसोसिएशन की थी, ठीक है, दूसरी आपके पास ऊर्जा मंत्री स्तर बैठक थी और नवीकरणीय ऊर्जा मीटिंग थी और एक्सपो की मेजबानी भी सरकार ने की। तीन दिवसीय आयोजन में 77 से अधिक देशों ने हिस्सेदारी की। ये तीन दिनों की मेजबानी हुई जिसमें से 77 से अधिक देशों ने मेजबानी की। इस आयोजन में विशेषज्ञों को संबंधित क्षेत्र के दायरे में ऊर्जा जरूरतों पर चर्चा करने, सहयोग में आ रही परेशानियों की पहचान करने, संबंधित एजेंसियों के बीच तालमेल पर चर्चा करने के लिए एक मंच प्रदान किया गया, ठीक है, ताकि हम लोग भविष्य के विषय में चिंता व्यक्त करें, साथ ही साथ एक सॉल्यूशन निकाल सकें कि आखिर हम भविष्य के लिए क्या ऐसा करें ताकि जो ऊर्जा पर निर्भरता हमारी है उसको हम रोक भी ना सकें और नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत को हम लोग एक्सेप्ट कर सकें। इस कार्यक्रम ने हिंद महासागर में रिम एसोसिएशन और अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के बीच समझौते के जरिए रिश्तों की भी मजबूत किया है। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन एक अंतर्राष्ट्रीय अंतर सरकारी गठबंधन है, ठीक है। इसका मुख्यालय हरियाणा के गुरुग्राम में है। अब तक 71 देशों ने इस गठबंधन के फ्रेमवर्क समझौते पर हस्ताक्षर कर दिए हैं। इसमें से 48 देशों ने इसकी मंजूरी दे दी है। इस गठबंधन का प्राथमिक उद्देश्य जीवाश्म ईंधन पर ऊर्जा की निर्भरता को समाप्त करके सौर ऊर्जा की बढ़ावा देना इसका टारगेट बनाया गया है। इसके अलावा सभी सदस्य देशों को सस्ती दर पर सोलर टेक्नोलॉजी उपलब्ध कराना और इस क्षेत्र में अनुसंधान एवं विकास, रिसर्च एंड डेवलपमेंट को बढ़ावा देने की बात की जा रही है, इसके उस देशों में शामिल है। तो ये अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन जो हाल ही के दिनों में स्थापित किया गया, इसकी एक महत्वपूर्ण भूमिका वर्तमान में होती चली जा रही है। अब आगे की राह क्या है? दुनिया की आबादी लगभग 760 करोड़ है, जो 2050 में 900 करोड़ तक पहुँच जाएगी। इस बढ़ती आबादी की जरूरतों को पूरा करने के लिए संसाधनों की तेजी से खपत हो रही है। संभावित तौर पर सभी गैर नवीनीकरण ऊर्जा स्रोत निकट भविष्य में समाप्त हो जाएँगे। ठीक है, तो आपके पास जो हमारे पास परंपरागत स्रोत है वो समाप्त हो जाएँगे, तो हमको क्या हो जाएगा, गैर नवी, आपके पास नवी, सॉरी, गैर नवीनीकरण स्रोत जो समाप्त हो जाएँगे तो हमको नवीनीकरण स्रोत पर निर्भर रहना पड़ेगा। इसलिए नवीनीकरण ऊर्जा स्रोत और स्वच्छ ईंधन की खोज में एक महत्वपूर्ण वर्तमान में विषय बन गया। भारत की बात करें तो भारत एक तेजी से बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था है और किसी अर्थव्यवस्था में ऊर्जा तथा वित्त ईंधन का काम करते हैं। वित्त के अभाव में ऊर्जा आर्थिक प्रगति की रफ्तार को नहीं दे सकते। ऐसे वैश्विक निवेश उद्योग में आज भारतीय उद्योग ऊर्जा क्षेत्र को आकर्षक निवेश मंजिल के रूप में देखा जा रहा है, जिसका पूरा पूरा लाभ उठाने के लिए मेक इन इंडिया जैसे कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए भारत को नवीनीकरण ऊर्जा स्रोत के स्तर पर नए कीर्तिमान हमको बनाने होंगे। इससे भारत सरकार द्वारा सूर्य मित्र ऐप, नाम क्या है, सूर्य मित्र ऐप के जरिए ट्रेनिंग और अभिनव सोच नई संभावना के नाम से दिया गया एक अवार्ड सराहनीय कदम है।
हाँ।
मतलब हम लोग ऑनलाइन के माध्यम से ट्रेनिंग भी प्रदान कर रहे हैं ताकि उनको सभी प्रकार की जानकारियां उपलब्ध हो जाएं। भारत की ऊर्जा रणनीति के लिए ऊर्जा भंडारण भी काफी महत्वपूर्ण समझा गया। लिहाजा ऊर्जा भंडारण के क्षेत्र के बेहतरी के लिए एक व्यापक राष्ट्रीय ऊर्जा भंडारण मिशन तैयार किया जा रहा है और इसे और अधिक प्रभावी तरीके से नवाचार एवं नीतिगत समर्थन केंद्रित करना होगा। इसके साथ साथ हम ऊर्जा क्षेत्र में अनुसंधान एवं रिसर्च पर बहुत अधिक फोकस करना होगा, तभी हम लोग क्या करेंगे, नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत पे गुणवत्ता और विश्वसनीयता को बना पाएंगे। निष्कर्ष, इससे इंकार नहीं किया जा सकता कि बढ़, लगातार बढ़ते प्रदूषण ने अनेक बीमारियों को जन्म दिया है। इसके रोकथाम के लिए कार्बन उत्सर्जन को कम करने के और जलवायु परिवर्तन के प्रभाव को रोकने की बात कही जा रही है। ऐसे में हमें वैकल्पिक ईंधन के शोध पर ध्यान देना होगा, जैसे मेथनॉल, हाइड्रोजन ईंधन, आपका जट्रोफा तेल, आपका सैल गैस। सैल गैस क्या होता है, जो पहाड़ों के, पहाड़ों में नहीं होती है गैसें, या समुद्र तल में आपके पास गैसें मिल जाती है, सैल गैस कहलाती है, अहम भूमिका निभा सकते हैं। इसके अतिरिक्त दुनिया भर के नीति निर्माताओं, सरकारों के साथ साथ नागरिकों को पृथ्वी पर पर्यावरण और संसाधनों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए ऊर्जा लक्ष्यों को हासिल करना होगा। तो इस प्रकार हमने देखा कि सौर ऊर्जा आपके पास नवीकरणीय जो ऊर्जा के स्रोत हैं, इनकी वर्तमान में आवश्यकता है। यदि अर्थव्यवस्था की स्पीड को हम इसी तरह से मेंटेन रखना चाहते हैं और साथ ही साथ अंतरराष्ट्रीय स्तर पर हम अपने देश को प्रमुखता से उठाना चाहते हैं और अपना क्या होता है जो इकोनॉमिक लॉस नहीं चाहते हैं, ठीक है, तो हमें ऊर्जा के नए स्रोतों को अपनाना होगा, क्योंकि जो हमारे पास परंपरागत स्रोत हैं वो कभी ना कभी जल्दी समाप्त हो जाएंगे और जब परंपरागत स्रोत हमारे जल्द समाप्त हो जाएंगे तो उसके परिणाम स्वरूप हमारे पास समस्याएं आ जाएंगी। समस्याएं कैसे आएंगी? समस्याएं आएंगी कि हम लोग प्रॉपरली स्ट्रेटजी बना नहीं पा रहे होंगे और हमारे इकोनॉमी को बहुत अधिक लॉस हो जाएगा। तो इस लॉस से बचने के लिए हमको नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत पर ध्यान देना होगा और सरकार को इस प्रकार की चुनौतियां जो वर्तमान में आ रही हैं इसको एक्सेप्ट करना होगा और हमको इस प्रकार की कोई ना कोई अच्छी रणनीति बनानी होगी, तभी हम लोग अच्छे से सफल हो सकते हैं। तो ये था आपके पास ऊर्जा की समस्या, चुनौतियां और अवसर। ये टॉपिक आपका समाप्त होता। अब आपका प्रश्न उत्तर का समय होता है।